रोज़ रोज़ की रोटी सब्जी या पराठे से बोर हो गए हैं तो इसे बनाइए, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, खाने में टेस्टी होता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं शशि आप सभी का स्वागत करती हूँ यूट्यूब चैनल पर। आज मैं नाश्ते में upama बना रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे सूजी ले रखी है, इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसका जो कच्चापन होगा वो भी हट जाएगा, मॉइस्चर होगा वो भी हट जाएगा। सूजी हमारी ड्राई रोस्ट हो गई है और यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट है इसे भी फ्राई कर लिए है, इसे एक प्लेट में निकाल के रख दिया है। और साथ में ही यहाँ पे मैंने एक प्याज और टमाटर, अदरक लहसुन है इसे कट करके रख दिया है। तो आज जो upama है इसे मैं बना रही हूँ घी के साथ। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी चम्मच घी डाल दिया है और इसमें राई डाली है और जीरा डाला है और साथ में ही ये कड़ी पत्ता है इसे भी डाल दिया है। अब हम प्याज और हरी मिर्च डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल के साथ। तो इसका जब तक कलर चेंज नहीं होता तब तक हम इसे भून लेंगे प्याज को। इसमें आप और भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, गाजर, मटर, बीन्स। और यहाँ पे मैंने ये अदरक है, लहसुन है, इसे डाल दिया है। और अब इसका जो कलर है हल्का सा चेंज हो गया है तो हम यहाँ पे टमाटर ऐड कर लेंगे और साथ में ही इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। और थोड़े जो मसाले हैं इसे भी हम ऐड कर लेते हैं। धनिया पाउडर डाल देंगे और जीरा पाउडर डालेंगे और एक चुटकी हम यहाँ पे हल्दी डालेंगे, ज़्यादा हल्दी यहाँ नहीं डालेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो हमने सूजी ड्राई रोस्ट की थी उसे ऐड कर लेंगे। तो आप चाहे तो बाद में भी सूजी डाल सकते हैं, पहले आप इसमें पानी डालेंगे वह सब्जी में या फिर टमाटर प्याज में। तो मैं पहले सूजी डाल रही हूँ और गर्म पानी करके रखा था तो इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कर लेंगे। एक ही बार सारा पानी नहीं डालेंगे, फिर हमारा जो upama है वो बहुत ही गीला बन जाएगा। थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते रहेंगे और लगातार upama को चलाते रहेंगे ताकि ये सूजी अच्छे से फुली फुली बने और upama भी हमारा बहुत ही अच्छा बने, khila khila सा। थोड़ा सा यहाँ पे नींबू का टुकड़ा है, इसका रस डाल देंगे। आप इसकी जगह आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो upama है वो बनकर तैयार हो गया है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट यहाँ पे फ्राई किए थे, चने भी ले रखे हैं, इसे हम डाल देंगे। ड्राई फ्रूट हम लास्ट में ही डालेंगे क्योंकि जब हम सूजी में पानी डालेंगे, इसे कुक करेंगे तो हमारे जो ड्राई फ्रूट है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे, खाने में बिल्कुल टेस्टी नहीं लगेंगे। तो इसलिए हम ड्राई फ्रूट लास्ट में डालेंगे। और upama हमारा बन गया है तो इसे हम थोड़ी देर रेस्ट करने देते हैं, फिर हम इसे सर्व कर लेंगे। upama हमारा हल्का सा ठंडा हो गया है तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। यहाँ मैंने इसे निकाल दिया है। साथ में इसके ऊपर कोकोनट पाउडर डाल देंगे, इसे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा इसमें।
और मैंने यहाँ पे एक मिर्च फ्राई की थी और इसमें हल्का सा नमक लगाया है और साथ में हम इसके साथ लेंगे चाय। तो upama बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और Healthy होता है। टिफ़िन के लिए फटाफट से बन जाता है और सुबह के नाश्ते के लिए तो बहुत ही Healthy है। उम्मीद करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑन कर देना ताकि आने वाली जो वीडियो है वो सबसे पहले आपको मिले। आज के लिए बस इतना ही। जल्दी मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।